उत्तर परदेश जनपत गोंडा के जंजरी बिलाक अंतरगत ग्राम सभा कश्टुआ के मस्जिद के इमाम मौलाना मुझमिल हुसेन ने गाउं के लोगों को बुला कर एक बैठक की जिसमें उन्होंने सब्बे बारा तिवहार कैसे मनाया जाता है इस बारे में लोगों को जानकारी दी और उन्होंने लोगों से बताया कि बिरस्पत वार से सुरू है इस तिवहार को जो शुक्रवार सुबा तक चलेगा सब ही लोग अपने घरों पर रहें और नमाज पढ़ें रोजा रखें दुआ मांगें अपने बुजर्गों के लिए दुआ मांगें क्योंकि इस समय पूरा देश लाग डाउन है और देश के हित के लिए हम लोगों को भी आगे आना होगा सब ही लोग अपने अपने घरों में रहें और नमाज पढ़ें रोजा रखें दुआ मांगें माई पलस नियू नेटवर्क से उत्तर परदेश जनपत गोंडा से मुहम्मद शुलेमान की रिपोर्ट जैसा कि आप तुमाबे अज़रात जानते हैं कि आज शावान मुझम की चवड़ा तारीफ है और यह दिन गुजरने के बाद जो आने वाली राद है इस राद को शबे बराद करते हैं शबे बराद के मतलब होता है निजात पाने वाली राद इस राद में सारे मुसल्मान अल्ला तबारक वदाला से गुनावों से निजात पाने के लिए दुआ करते हैं और हम लोग भी आज राद यही करेंगे इंशाला हमारा तिवहार है विस्तिवहार को मनाएंगे बशर्ते जिस तरीके से हम और आप मस्जिद में इकठा होते थे उसके इवज मस्जिद में ना इकठा हो करके अपने अपने खरों में हम जागेंगे पुरान पढ़ेंगे नमाज पढ़ेंगे और जो कुछ भी जिसे आता है वो उस तरीके से अल्ला को याद करेगा आज हमारे पुरे देश में मुल्क में लागडाउन लगा हुआ है उसको मते नज़र रखते हुए हम और आप उसको मते नज़र रखते हुए एक जगे पे कहीं एक ठाना हो दो तीन लोग एक ठाना हो घर से बाहर ना निकले और इस लागडाउन का पूरा पूरा ख्यार लगए है जैसा कि पूरे देश में लगा हुआ है और वो इसलिए लगा है कि आप के शहर में बिमारी आई है जिसका झानाम कॉरोना वाइरस है इस कॉरोना वाइरस जैसी बिमारी से बचने के लिए हम और आप अपने घरों में रहें सुरच चीत रहें और अरल्ला से धुखर करें कि मवला हमें हमारे गुनाहों से भी chnयाद लजार लजार करमा और इस हिंदुस्तान को कुरोना जैसे बीमारी से भी निजार लजार लजान तो हमें यही काम करना है कि गुनाहों से भी मख्फिरत मांगनी है और शवे बरात कि इस मुबारत मौके पर अल्लाह तबारक बताला से इस कुरोना जैसी बीमारी से भी निजार मांगनी है कि अल्लाह पूरे हिंदुस्तान को कुरोना जैसी बीमारी से महभूजों मामूर परभाया और इस बिमारी को इस हिंदुस्तान से बलकी पूरी दुनिया से उठा ले खतम कर दे और हम सब लोग तमाम लोग अपने इस हिंदुस्तान में जिस तरीके से जिन्दगी गुजार रहे थे उसी तरीके से आएंदा बीमारी के खत्म होने के बाद भी जिन्दगी बजारें आने वाला शब्राद के बाद आने वाला रम्जान है तो रम्जान से पहले अल्ला तबारक बताला से दौा है मुला इस दुआ के सद्के इस रात के सद्के इस रात के सद्के इस कोरोना जैसी बीमारी को इस हिंदुस्तान से बलकि पूरी रुए जमीन से इस बीमारी को खतम कर दे ये शवे बरात है शब के माने रात होता है ये रात का तिवार है इसमें कोई जरूरी नहीं की कठा हूँ हम अपने घरों में जिस तरीके से हम लोग आज कई दिनों से अपने घरों में पैद है इसी तरीके से आज रात भी हम अपने घरों में पैद रहे तरके और इस तिवार को मनाएंगे अल्ला तबार्फ बताला तमामी हिंदुस्तान के मुसल्मानों बल्कि पूरे रुए जमीर के इंसानों की इस बला से निजात अता फर्माएं और सबकी इस शब बरात के मौके पर सबकी बख्शिसों मगफिरत फर्माएं असलाम वाले रहा हिंदुस्ताना ओर्माइं जाएं जाइव दो आएंदुस्ताना वाले झाल